जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी के studywithaimspp channel पर। दोस्तों, ये current affairs का डोज विद स्टैटिक जीके का वीडियो है, ठीक है। इसके पहले चार पांच वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं चैनल पर, उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वो देख लीजिएगा। बेहतरीन तरीके से मैंने इसको करवाया हुआ है। इसमें current affairs with static GK, देखिए स्टैटिक जीके में ऐसे प्रश्न हैं जो कि किसी न किसी परीक्षा में या तो पूछे गए हैं या पूछे जाने की संभावना है। ये सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। ये वीडियो जो भी मैं इसमें current affairs बताऊंगा, आठ दस बारह जो भी है वो महत्वपूर्ण है। वैसे तो current affairs में न्यूज़ तो बहुत सारी होती हैं, लेकिन जो परीक्षा के दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण होती हैं उन्हीं को सिर्फ मैं लेता हूं, जो कि संभावनाएं जिनकी अधिक रहती हैं कि ये आ सकता है। तो इसको देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों के बीच में शेयर कर दीजिए, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, ठीक है। इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं इसको। चलिए शुरू करते हैं। देखिए आज पाँच जनवरी है, आज नेशनल बर्ड डे मनाया जाता है, राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। आज का पहला सवाल मैं इसी से संबंधित पूछूंगा कि बर्ड मैन ऑफ इंडिया के नाम से कौन जाना जाता है, मतलब किसको कहा जाता है। तो आप उस, उनका नाम कमेंट कीजिएगा, ठीक है, कमेंट में बताइएगा बर्ड मैन ऑफ इंडिया, ठीक है। पहला प्रश्न हो गया। चलिए शुरू करते हैं। कल के प्रश्न से शुरू करते हैं, जो मैंने कल प्रश्न पूछा था। दो प्रश्न पूछे थे मैंने। एक मैंने पूछा था कि चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, ईयर पूछा था मैंने, तो नाइनटीन सिक्सटी नाइन में हुआ था, याद रखिएगा। इसके बाद छः बैंकों का और नाइनटीन एट्टी फोर में हुआ था राष्ट्रीयकरण, ठीक, तो याद रखिएगा। अभी as on date बारह नेशनल बैंक हैं। अभी ये प्रश्न आया था एफसीआई का जो ये चल रहा है एग्ज़ाम, एक तारीख को हुआ था, तो एक वो किसी शिफ्ट में पूछा गया था ये कि एज ऑन डेट कितनी जो है आपके नेशनलाइज्ड बैंक हैं अभी, तो बारह हैं, याद रखिएगा। इसी तरीके से मैं बताता हूँ। देखिए इन प्रश्नों को आप सोचते होंगे कि ये आएगा नहीं आएगा, लेकिन मैं आपको जो बता रहा हूँ, अनुभव से बता रहा हूँ, तो वो आता है, वो प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अभी मैंने ये बता दिया आपको, हो सकता है आगे ये पूछा जाए आपको। देखिए उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था और उस समय कौन था पीएम, तो श्रीमती इंदिरा गांधी थी, याद रखिएगा। आयरन लेडी ऑफ इंडिया के नाम से भी इनको जाना जाता है, तो ये चीज़ ठीक है, याद रखिएगा। पहला प्रश्न था। दूसरा मैंने पूछा था कि क्वाड, क्वाड क्या है, तो ये एक मतलब बहु, अ, राष्ट्रीय एक संस्था है, एक संस्था क्या कह सकते हैं, एक संगठन है, ठीक है, जिसमें चार कंट्रीज़ हैं। मैंने दो आपको बताए थे, एक इंडिया, ठीक है, और एक ऑस्ट्रेलिया मैंने बताया था आपको, और दो का नाम पूछा था और, तो एक है यूएसए और दूसरा जापान, यानी कि टोटल चार कंट्रीज़ हैं। ये चारों कंट्रीज़ मिलके एक दूसरे का सहयोग करेंगे लगभग हर क्षेत्र में, चाहे वो व्यापार ट्रेड हो, ठीक है, ट्रेड हो, सिक्योरिटी हो, जो भी चीज़ें हैं वो सब एक दूसरे को सहयोग करेंगी, ठीक है। इसीलिए ये सब मल्टीलेटरल जो संगठन होते हैं वो सब बनाए जाते हैं, ठीक। चलिए, ये मेंस के लिए के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है। जो जी एस टू का पेपर आता है उसमें जो है महत्वपूर्ण संगठन से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। क्वाड का प्रश्न आया भी हुआ है, ये यूपीपीसीएस में एक बार पूछा गया है क्वाड के महत्व के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला जो प्रश्न है, ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा प्रज्वला चैलेंज एक शुरू किया गया है। प्रज्वला चैलेंज बेसिकली क्या है, और ग्रामीण, ये याद रखिएगा कि ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा ऐसे सीधे सीधे प्रश्न पूछा जा सकता है कि प्रज्वला चैलेंज किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है या किसके द्वारा शुरू किया गया है। तो याद रखिएगा ग्रामीण विकास मंत्रालय, उसमें विभिन्न मंत्रालयों का नाम दिया रहेगा, उसमें से आपको सही उत्तर छांटना होगा, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक। अभी दो तीन चीज़ें स्टैटिक पोर्शन भी जान लीजिए और इसके बारे में जान लीजिए, ठीक है। पहले प्रज्वला चैलेंज है क्या? बेसिकली ये ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बदलने वाले जो विचार हैं, समाधान हैं, कार्य हैं, उनको आमंत्रित करने के लिए, यानी कि सजेशंस मांगे गए हैं। अगर जैसे कुछ आपके पास सजेशंस हैं, अच्छे सजेशंस हैं, तो उनको आप दे सकते हैं प्रज्वला चैलेंज में, और वो समावेशी विकास को बढ़ावा देने और, और ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बेसिकली किस तरीके से और बेहतर किया जा सकता है, क्या और अच्छा किया जा सकता है, वो सब अगर आप सजेशंस कुछ देते हैं तो टॉप फाइव जो सजेशंस होंगे उनको चुना जाएगा कमेटी के द्वारा और उनको दो लाख रुपए का इनाम भी दिया जाएगा। तो ये भी याद रखिए। तो आप अगर कुछ अच्छा सजेशन दे सकते हैं, कुछ महत्वपूर्ण विचार आप दे सकते हैं, समाधान दे सकते हैं, तो आप, आप भी दे सकते हैं। इसमें कोई बहुत मतलब ये नहीं है कि किसी स्पेसिफिक उसके लिए नहीं है, कोई भी दे सकता है, ठीक। तो अगर आपको भी है तो आप एक ग्रुप बना करके एक दूसरे से चर्चा करके दे सकते हैं, ठीक। तो अब स्टैटिक पोर्शन जान लेते हैं थोड़ा सा। स्टैटिक पोर्शन ये जानने वाली बात है कि ग्रामीण विकास मंत्रालय के मंत्री कौन है, यानी कौन से मंत्री हैं जो प्रमुख हैं इसके, तो गिरिराज सिंह हैं, श्री गिरिराज सिंह, याद रखिएगा, ठीक, इनका नाम। ये ग्रामीण विकास मंत्रालय 1980 में बनाया गया था, ठीक है। इसके सचिव द्वारा ये लॉन्च किया गया है, इसके सचिव द्वारा ये लॉन्च किया गया है। तो ये शैलेश सिंह हैं इसके सचिव, शैलेश कुमार सिंह। इसके सचिव का नाम याद रखिएगा कौन है, शैलेश कुमार सचिव हैं इसके, शैलेश कुमार सिंह, ठीक। ये इतने सारी चीज़ें मैंने आपको स्टैटिक पोर्शन में बता दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, दूसरा सबसे बड़ा केबल ब्रिज का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? यानी दूसरा सबसे बड़ा कहने का मतलब ये कि पहला भी होगा, तो पहले के बारे में भी जानते रहिए। ये दूसरा सबसे बड़ा तो अभी गोवा में जुआरी ब्रिज, जुआरी नदी है उस पर ये बनाया गया है, तो जुआरी ब्रिज करके नाम, नाम से भी ये जाना जा रहा है। तो ये केबल ब्रिज है, आठ लेन का है ये, ठीक, याद रखिएगा। तो ये, ये बहुत मतलब काफ़ी लंबा ब्रिज है ये, ठीक है। दूसरा इंडिया का सब दूसरा सबसे बड़ा है। तो पहला कौन सा था वो भी याद रखिएगा। देश का सबसे लंबा जो केबल ब्रिज है नर्मदा नदी पे बनाया गया है, गुजरात, ठीक, नर्मदा नदी पे, ये जुआरी ब्रिज पे है। ये गोवा में है केबल, जो दूसरा जिसकी बात की जा रही है वो गोवा में, ठीक है, जुआरी।
वहाँ की जो मांडवी और जुआरी दो प्रमुख नदियाँ हैं उन्हीं पे ये बनाया गया है। गोवा के बारे में थोड़ा सा स्टैटिक पोर्शन जानिए आप, स्टैटिक पोर्शन जान लीजिए। यहाँ पे क्या है गोवा में, देखिए सबसे पहले तो उसकी राजधानी जानिए पणजी। दूसरा वहाँ पे सीएम कौन है, तो प्रमोद सावंत हैं। वहाँ के गवर्नर कौन हैं, पी एस श्रीधरन है पिल्लई, पी एस श्रीधरन पिल्लई, ठीक है। वहाँ पे कुछ ऐसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं या कुछ नेशनल पार्क हैं जो हमेशा पूछे जाते हैं। जैसे एक तो मोल्लम नेशनल पार्क पूछा जाता है, याद रखिएगा मैं बता रहा हूँ, ये सब प्रश्न हैं, ये एकदम से ये सब प्रश्न पूछे जाते हैं। मोल्लम नेशनल पार्क, बोडला वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक है, बोडला वन्यजीव अभ्यारण्य, ऐसे आपको मैचिंग में दे दिया जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसमें गोवा एक, एक स्टैटिक जीके और जानिए कि गोवा जो है वो क्षेत्रफल में सबसे छोटा राज्य, सबसे छोटा राज्य कौन सा है, गोवा है। और सबसे बड़ा राज्य कौन सा है आप कमेंट करके बताइए। तो आज का दूसरा प्रश्न बताइए आप कमेंट करके, ठीक है। पहला मैंने पूछा बर्ड मैन ऑफ इंडिया कौन है, दूसरा सबसे बड़ा जो क्षेत्रफल में, क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, सबसे छोटा मैंने बता दिया आपको गोवा है, ठीक है। तो ये सारी जानकारी आप याद रखिए इसके बारे में, ठीक है। दूसरा सबसे लंबा जो जुआरी ब्रिज करके है, ये केबल ब्रिज याद रखिएगा, सबसे लंबाई में, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। गुजरात के बारे में थोड़ा स्टैटिक पोर्शन जानिए क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जानने के लिए। वो गांधीनगर है इसकी कैपिटल, वहाँ पे गवर्नर कौन है, आचार्य देवव्रत हैं। सीएम कौन है, भूपेश पटेल, दूसरी बार बने हैं अभी मुख्यमंत्री, ठीक है, भाजपा की गवर्नमेंट है वहाँ पे, ठीक है। गोवा में भी भाजपा की ही है, बीजेपी की सरकार है, ये याद रखिएगा। गुजरात में देखिए बहुत सारे जो राष्ट्रीय पार्क हैं या वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं वो सब हैं, याद रखिएगा, जिसमें से कुछ महत्वपूर्ण हैं। जैसे एक तो गिर नेशनल पार्क, पार्क है। गिर नेशनल पार्क एशियाई शेरों के लिए एकमात्र पार्क है, यानी कि अगर एशियाई शेर देखने हैं आपको तो गिर नेशनल पार्क में जाना पड़ेगा। तो ये याद रखिएगा, गिर नेशनल पार्क बहुत बार पूछा गया है इस परीक्षाओं में। जंगली गधों के लिए एक अभ्यारण्य है वहाँ पे, ये भी याद रखिएगा कच्छ में। नल सरोवर है अभ्यारण्य, वो भी ध्यान रखिएगा। बरड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है, ठीक, ये याद रखिएगा। ये तीन चार चीज़ें हैं, ये मैचिंग में आते हैं, एक तरफ ये नाम दे देगा, दूसरी तरफ स्टेट के नाम दे देगा, तो आपको पता रह-, नहीं रहेगा तो आप गलत कर जाएंगे, ठीक है। तो चलिए याद रखिएगा। अभी हाल ही फिलहाल, फिलहाल में ब्रह्मोस मिसाइल का एक air to air to ground ऐसे परीक्षण किया गया है, सुखोई थर्टी से, सू थर्टी मार्क वन से किया गया है। तो उसकी मारक क्षमता पूछा है बेसिकली। तो आपसे ये प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि हाल ही में जो परीक्षण किया गया उसकी मारक क्षमता कितनी है, मतलब कितनी रेंज कितनी है उसकी। तो रेंज आप बता, उसकी 400 है, ठीक है, जो अभी ब्रह्मोस मिसाइल जो उसका जो परीक्षण किया गया, तो ये याद रखिएगा। और किससे किया गया, सू थर्टी एम मार्क आई करके, मार्क वन बोलते हैं या मार्क आई बोलते हैं, जो भी आपको पसंद हो बोल सकते हैं, तो याद रखिएगा उस चीज़ को, ठीक है। बेसिकली सू थर्टी एक लड़ाकू विमान है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। एयरफोर्स, पहले ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में कुछ स्टैटिक चीज़ें जान लीजिए क्योंकि परीक्षा में पूछा गया है। तो क्या क्या चीज़ है उस पर जानने लायक। देखिए ये भारत और रूस, ये दोनों देशों के सहयोग से ये बना हुआ है। भारत की जो ब्रह्मपुत्र नदी है उसका ब्रह्मोस और रूस की जो मोस्कावा नदी है, ये दोनों को मिला करके वो ब्रह्मोस नदी और ब्रह्मोस मिसाइल बनाया गया है, मतलब नाम दिया गया है। तो दोनों का ये जॉइंट वेंचर है, इसलिए उसके सहयोग से बनाया गया है, इसलिए इसको ब्रह्मोस नाम दिया गया है। और ये ध्वनि की गति से 2.8 में इसकी गति है, 2.8 मैक। मैक क्या होता है कि जो ध्वनि की गति से ज़्यादा होती है तो वो उसको फिर वो वही मिसाइल है ये, मैक कहते हैं उसको, ठीक है। इतने मैक की गति से चलती है वो, ध्वनि की गति से लगभग तीन गुना तेज़ है ये। तो आप समझ सकते हैं कि स्पीड क्या है इसकी, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। तो कितनी रेंज है इसकी, 400, अभी ध्यान रखिएगा क्योंकि रेंज से हो सकता है प्रश्न पूछ लिया जाए, सेंटेंस बना के, वाक्य बना के पूछा जा सकता है। एयरफोर्स के बारे में कुछ बेसिक जानकारी ले लीजिए। 8 अक्टूबर 1932 से इसकी स्थापना मानी जाती है, ठीक है। अभी chief of the air staff कौन है? Air chief marshal V R Chaudhari हैं, याद रखिएगा इनका नाम। ध्येय वाक्य क्या है? नभ स्पर्श दीप्तम या touch the sky with glory, याद रखिएगा। सात कमांड हैं एयरफोर्स की। ये चीज़ तो कुछ बेसिक बेसिक जानकारियाँ हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं। आज का तीसरा सवाल बताइएगा आप। तीसरा सवाल क्या है आज का कि सीडीएस कौन है अभी करंट में, कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। आरटीआई जवाबदेही के मामले में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा रहा? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये पूछा जा सकता है। आरटीआई जवाबदेही के मामले में सबसे जो खराब प्रदर्शन रहा है वो तमिलनाडु का रहा है, ठीक है। मात्र चौदह परसेंट रही है निपटान दर। जितनी आरटीआई मिली हैं उनमें से सिर्फ चौदह परसेंट का निपटान किया गया, बाकी का नहीं। और उसके बाद महाराष्ट्र है जिसका तेईस परसेंट है, ठीक है। तो मतलब सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है, पूछा जा सकता है ये प्रश्न। आरटीआई जवाबदेही में तमिलनाडु का सबसे खराब प्रदर्शन रहा है, ठीक है। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 जब पारित किया गया था उसके तहत केंद्रीय सूचना आयोग का गठन किया गया था। 12 अक्टूबर ये डेट पूछी गई है, केंद्रीय सूचना आयोग। और ये आप इसका अधिनियम याद रखिएगा। आरटीआई क्यों लाया गया था? आरटीआई बेसिकली जो लाया गया था इसका उद्देश्य क्या है कि शासन में पारदर्शिता लाना, ठीक है, जवाबदेही तय करना और जो सार्वजनिक लोग हैं, जो लोगों की सहभागिता बढ़ाने के लिए, ये सारी चीज़ें करने के लिए आरटीआई वगैरह लाई गई है। किसी भी विषय पर जानकारी ले सकते हैं आप, कुछ हैं उसमें रिस्ट्रिक्शंस भी हैं, तो ये चीज़ याद रखिएगा, आप जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये पारदर्शिता और जवाबदेही तय करने के लिए सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 लाया गया था। ये एक सांविधिक निकाय है, तो ये याद रखिएगा जो ये इसके बारे में है। अभी वाई के सिन्हा हैं सूचना आयोग, ये मुख्य सूचना आयुक्त जो हैं कौन है? वाई के सिन्हा। तो ये जो महत्वपूर्ण स्टैटिक पोर्शन बताता हूँ, इनको आप सुनते जाइए, रिवाइज करते जाइए, नहीं पता तो लिखते जाइए। वैसे ही पीडीएफ दे दूंगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा उसको, वहाँ से आप इसको ले सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
विरासत करके एक आ, मतलब कार्यक्रम है, तो वो क्या है? तो ऐसे पूछा जा सकता है कि विरासत कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया? तो विरासत कार्यक्रम ये बेसिकली अभी कपड़ा मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। कपड़ा मंत्रालय द्वारा शुरू किया है, यानी कि कुछ कपड़े से ही संबंधित है, तो कपड़े से ही संबंधित है, बिल्कुल सही है, आप सही सोच रहे हैं। देखिए, भारत की पचहत्तर हाथ से बनी साड़ियों का ये उत्सव है, ये विरासत उत्सव एक तरीके का, ठीक है। ये आज़ादी का, जो आज़ादी के पचहत्तर वर्ष पूरे हुए तो आज़ादी का अमृत महोत्सव जो मनाया गया या मनाया जा रहा है, जो अभी भी मनाया जा रहा है, ठीक है, उसी के उपलक्ष्य में बहुत सारे कार्यक्रम जगह जगह पर संपन्न किए गए हैं। तो उनको उसी के उसी के परिप्रेक्ष्य में है, उसी के साथ मतलब ये भी एक कार्यक्रम है विरासत उत्सव। तो ये याद रखिएगा, इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं, जो की की वर्ड्स होते हैं ना, वो विरासत उत्सव अब पूछ लिया किसके द्वारा, तो आप उसमें विभिन्न मंत्रालयों के नाम दिए रहेंगे, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आप याद रखिएगा कपड़ा मंत्रालय, ठीक है। अभी किसके पास है ये, तो ये है पीयूष गोयल के पास, श्री पीयूष गोयल के पास है, ठीक है। आज़ादी का अमृत महोत्सव के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। आज़ादी का अमृत महोत्सव ये 12 मार्च 2021 से शुरू किया गया था 75 सप्ताह के लिए, यानी 15 अगस्त 2022 तक, ठीक है। लेकिन ये एक्सटेंड किया गया है, कब तक मनाया जाएगा, तो 15 अगस्त 2023 तक मनाया जाएगा। ये डेट याद रखिएगा, डेट बहुत महत्वपूर्ण है, पूछी गई है ये डेट और आगे भी पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, विरासत उत्सव। नेक्स्ट देखते हैं, हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला दुनिया का दूसरा देश कौन सा बन गया है? चीन बन गया है। तो ये याद रखिएगा, दूसरा देश कौन बन गया है हाइड्रोजन संचालित ट्रेन? चीन, चाइना जो है, ठीक है। तो पहला कौन सा है? पहला जर्मनी है, उसका नाम भी याद रखिएगा, यूरोपीय देश है जर्मनी, ठीक है। चीन की और जर्मनी के बारे में कुछ स्टैटिक पोर्शन जान लीजिए, जैसे इसकी कैपिटल जानिए चीन की, बीजिंग, ठीक है। यहाँ पे अभी प्रेसिडेंट कौन है, तो जी जिनपिंग है, ठीक है, जी जिनपिंग, ठीक, इनका नाम याद रखिएगा। मुद्रा यहाँ पे रेन, रेन मिम्बी करके है, रेन मिम्बी, ये याद रखिएगा, ठीक। ये आप जर्मनी के बारे में जान लीजिए, इसकी राजधानी क्या है, बर्लिन, यूरोपियन कंट्री है, याद रखिएगा। वहाँ पर चांसलर होते हैं, तो वहाँ पे चांसलर अभी कौन है, ओलाफ स्कोल्ज हैं, ठीक है। मुद्रा वहाँ की यूरो है, ठीक, तो इनका नाम याद रखिएगा, ठीक है, ओलाफ स्कोल्ज नाम ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी हाल ही फिलहाल में जयपुर के राजभवन में, मतलब जयपुर में राजभवन में, राजभवन क्या होता है, जहाँ पर राष्ट्र, ये आपके जो राज्यपाल वगैरह होते हैं, राज्यपाल ही रहते हैं वहाँ पे राजभवन में, तो वो याद रखिएगा, उसको राजभवन बोला जाता है, ठीक है। वहाँ पे राष्ट्रपति जो अभी हैं श्रीमती महामहिम द्रौपदी मुर्मू, उनके द्वारा वहाँ पे महाराणा प्रताप, महात्मा गांधी की प्रतिमाओं का उद्घाटन किया गया। वहाँ पे एक संविधान उद्यान, मयूर स्तंभ, इन सब चीज़ों का उद्घाटन किया गया वहाँ पे। तो ये चीज़ याद रखिएगा। हो सकता है बाई नेम लिख के पूछ लिया जाए कि संविधान उद्यान या मयूर स्तंभ, या ऐसे पूछ लिया जाए कि हाल ही में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किस राजभवन में किया गया, कहाँ पे किया गया, तो जयपुर याद रखिएगा। जयपुर को पिंक सिटी ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं घूमने लायक, ठीक है। जैसे आप वहाँ पे जाएंगे तो जयपुर में हवा महल आपको मिलेगा, ठीक है, हवा महल मिलेगा, जल महल मिलेगा, आमेर का किला भी है वहाँ पे, काफ़ी सारी जगह हैं वहाँ पे घूमने के लिए। कभी मौका मिले तो जाइए, और साफ़ सुथरी सिटी है, अच्छी सिटी है। मैं वहाँ पर एक बार गया हूँ, सौभाग्यवश घूमने का मौका मिला है, तो अच्छी सिटी है, ठीक है। ये कैपिटल भी है राजस्थान की। गवर्नर वहाँ के कलराज मिश्र हैं, सीएम वहाँ अशोक गहलोत, कांग्रेस की सरकार है, याद रखिएगा। राष्ट्रपति महामहिम जो द्रौपदी मुर्मू हैं उनके बारे में कुछ चीज़ें जान लीजिए, कई बार पूछा गया है परीक्षाओं में, आगे भी पूछा जा सकता है। जैसे अभी शायद एफसीआई में ही पूछा गया है ये, एफसीआई में कि किस जनजाति से जुड़ी हुई हैं, ठीक है, तो उनका संथाल जनजाति हैं, संथाली हैं वो, याद रखिएगा। पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं और पहली महिला जनजातीय महिला राष्ट्रपति हैं। तो ये कुछ फैक्ट्स हैं, इनको ज़रूर याद रखिए, क्योंकि क्या पता पूछ ले, तो रिवाइज़ करते रहिए, इनको लिख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कैप्टन शिवा चौहान। कैप्टन शिवा चौहान सियाचिन में तैनात होने वाली, सियाचिन जो एक जगह है, एकदम हाई एल्टीट्यूड जगह है, ठीक है, वहाँ पे तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी हैं। देखिए जहाँ पे पहला शब्द लग जाए ना, वो महत्वपूर्ण हो जाता है। ये अनुभव से बता रहा हूँ, ये चीज़ें अनुभव से आती हैं, आपको पता होगा, ठीक है। तो ये कैप्टन शिवा चौहान का नाम याद रखिएगा, ठीक। तो इतना ही आज के इस वीडियो में, इतना ही। बाकी फिर नेक्स्ट कल फिर आपको इस वीडियो में कुछ कुछ चीज़ें बताएंगे, नई चीज़ें जो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण होंगी। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चैनल पर नए हैं तो एक बार फिर से कह रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। I hope कि अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, अच्छा लगा होगा आपको। चलिए, तो ये पीडीएफ अगर इसकी चाहिए तो मैं टेलीग्राम चैनल की लिंक दिया हूँ इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसको वहाँ से ज्वाइन करके डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। जय हिंद।